यार रिश्ता किसी का भी हो, कोई भी हो, जब टूटता है तो दर्द तो होता है। और जब ये रिश्ता प्यार से भरा हुआ हो और जब ये अचानक टूटे तो इसके टूटने की आवाज़ दिल और दिमाग को झंझोर कर रख देती है। बिग बॉस के घर में एक रिश्ता और बना था, pahira, जिसे नाम दिया गया था Paras और Mahira का। हाँ माना breakup हो चुका है, ये रिश्ता अब नहीं है या ये रिश्ता अब टूट चुका है, तो इस पर Paras ने तो बहुत बार बातें कर ली है भाई, अपने शो पर भी उन्होंने कई बार बातें की है, खुलकर बातें की है, लेकिन mahirasharma ने अपने इस रिश्ते पर कभी खुलकर बात नहीं की, न पहले न breakup के बाद। लेकिन अब उनका एक इंटरव्यू आया है जिसमें उन्होंने अपने दिल की बात शेयर करने की कोशिश की है। क्या कुछ है खास, पूरी बात बताएंगे आपको अपनी इस वीडियो में, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। बिग बॉस 13 में हमारे Sidnaaz का रिश्ता बना, हमने देखा उसे पनपते हुए आगे बढ़ते हुए। Sidnaaz का रिश्ता तो हमेशा रहेगा, हम हमेशा उन पर बातें करेंगे, लेकिन एक रिश्ता और था जो कि बिल्कुल साथ-साथ पनप रहा था। अब ये बात अलग है कि उन्होंने शो के लिए किया या लाइमलाइट में आने के लिए किया, ये तो यार बा-, अलग बातें हैं, लेकिन ये रिश्ता पनपा ज़रूर था। pahira जिसे नाम दिया गया, Paras और Mahira. और बाहर आकर उन्होंने कई म्यूज़िक वीडियो भी साथ में किए और कई टाइम तक वो साथ में नज़र आते रहे, इंटरव्यूज़ वगैरह देते रहे। उसके बाद अचानक ही खबरें आने लगी कि भाई दोनों का breakup हो गया है। Mahira ने अचानक अनफॉलो कर दिया था Paras को और बहुत सारी जो उनकी पिक्चर्स थी साथ में उन्हें भी डिलीट कर दिया था अपने इंस्टा हैंडल से। इस पर Paras का तो इंटरव्यू या फिर रिएक्शन बहुत जल्दी आ गया था। उनका कहना था कि उन्हें कुछ समझ ही नहीं आ रहा कि Mahira ने आखिर ऐसा क्यों किया। उसके बाद Paras ने भी ऐसा ही किया, सारी पिक्चर्स को डिलीट किया अपने इंस्टा हैंडल से और अनफॉलो किया Mahira को। और अभी तक भी अगर हम बात करें पायर-, Paras की, तो वो अक्सर अपने इस रिश्ते पर बात करते हैं। अभी-अभी पॉडकास्ट में उन्होंने कहा था कि हम लिव इन realationships में थे बिग बॉस 13 के बाद। जी हाँ गाइस, Paras और Mahira कपल बन के रह रहे थे, मतलब लिव इन realationships में थे, लेकिन ये बहुत ज़्यादा टॉक्सिक हो गया था, इसीलिए Paras अलग होना चाहते थे काफ़ी टाइम से, लेकिन कदम पहला Mahira ने उठा लिया। और Mahira का जो अभी एक लेटेस्ट इंटरव्यू आया है तो उनका भी यही मानना है कि ये realationships बस इतना ही था, मतलब इसकी उम्र शायद इतनी ही थी, इसलिए ये आगे कभी बढ़ ही नहीं सकता था और मैंने इसे यहीं एक खूबसूरत अंदाज में और एक खूबसूरत मोड़ पर ख़त्म करना ठीक समझा। तो Mahira का अभी-अभी एक लेटेस्ट इंटरव्यू आया जिसमें उन्होंने पहली बार अपने रिश्ते पर बात की है। ये वही mahirasharma है जिन्होंने हमेशा लॉयल्टी की कस्में खाई हैं, खुद को लॉयल्टी की महान मूरत माना है, तो आज वो लॉयल्टीज कहाँ है भाई। ये एक सिचुएशन है जो किसी के साथ भी हो सकती है, इसलिए कभी किसी का रिश्ते को लेकर मजाक ना उड़ाया जाए। उन्होंने हमेशा Shehnaaz का मजाक ही उड़ाया है रिश्ते को लेकर, हालांकि Shehnaaz का रिश्ता कितना प्योर रहा है बिग बॉस थर्टीन में भी और उसके बाद भी सिद्धार्थ के साथ, ये तो हम सभी जानते हैं। लेकिन फिर भी यार वो सब बातों को अलग रखते हुए Mahira जी ने जो कहा अपने रिश्ते पर, तो सचमुच सबको बुरा तो लगा ही है, क्योंकि कोई भी रिश्ता टूटे यार दर्द तो होता ही है। वेल गाइस, आपका इस पर क्या है कहना, कमेंट में आकर हमें ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दें आगे की हर लेटेस्ट अपडेट जल्द से जल्द पाने के लिए। Thanks for watching guys.